नमस्कार मित्रो जय हो गंडपती महराज दोस्तों श्वागत्याब शभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में एक बार फिर सी एक नई और ताजा वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं 27 शप्टमबर बुद्धवार आपके राशी के महराशी फल के बारे में 27 सितंबर बुद्धवार के दिन आपके लिए कैसे रहेंगे इस दिन कैसी इस्ततियों का नर्मान होगा इस दिन ग्रहों के स्तति कैसी रहेंगी क्या क्या योग बनेंगे और इन सभी का अशर आपके राशी पर क्या होगा शाथी जानेंगे इस दिन आपका शुबरंग और शुब अंक्य क्या रहेगा कितना प्रतिशत भागी आपका साथ निभाएगा और किस तरह से प्लान करके चलें ताकि दिन बने शबसे खास सबसे बहतर लेकिन उश्य पहली आज के गिरह नक्षत्र और पंचांग के बारे में जान लेते हैं दोस्तों आज दिनांग 27 सितंबर 2023 दिन बुधवार तिथी की अगर बात करें तो शुक्ल पक्ष की तरियोदशी तिथी 10 बसकर 19 मिनट तक रहेगा और इस दिन धनिष्टा रक्षत्र का नर्मान हो रही है आज का अविजित महुर्द का समय तो आज के डेट में कोई भी सुब समय नहीं है वहीं अगर राहुकाल की बात करें अठाद दिन का असुब समय की तो बारा बसकर 17 मिनट से एक बसकर 47 मिनट तक रहेगा मेरे प्यारे मित्रों इस राहुकाल में कोई भी नए कामों की शुर्वात भूल से भी ना करें नहीं तो आपके कार्यों में बिग्न बाधा आशकती है दोस्तों अब बात करते हैं सोर्य और चंद्रमा की तो सोर्य कर्ण्या राशी पर गोचर कर रहे हैं और संद्रमा कुम्भ राशी में संचार करेगा पूरे धन्द्राद आईए बात करते हैं आपका देनिक राशी पल और यहाँ प्रेडिक्शन आपके चंद्र राशी पर आधारित है तो लाराशी बालो सितारे कहती हैं आज आप जो भी कुछ सुरू करेंगे स्वाहे उसमें कितनी भी बाधाई क्यों न आए आपको शफलता मिलने दय है साथ ही दोस्तों अगर आपने नौकरी के लिए कोई आविदन किया था तो कमपनी से इसकी जांस परताल करें आपको नौकरी से संबन में एक अच्छी खबर प्राप्त हो शक्ती है और सितारे कहते हैं पदुन्ती या वेतन ब्रिधी भी आज आपको मिल सकता है और अगर आप शंपती खरिदने के लिए योजना बना रहे हैं तो आज का दिन शौदे के लिए अनुकुल है कुल मिलाकर भागी के दृष्टी कौन से शमय उत्तम है बाजार में फुसा हुआ धन बड़े आसानी से मिल सकता है और थोड़े से प्रियास में ही आपको बड़ी सफलता हाथ लग सकती है जिससे आपका मन पूरा दिन प्रसन रहेगा गदगद रहेगा देखी दोस्तों पिछले कुछ समय से आप आविक के प्रभाव में आकर फैसले ले रहे थी लेकिन आज आज आपको योजना बनाकर शही धंग से काम करने की महता का पता चलेगा इसी से आपकी प्रविट्थी बदल जाएगी और आपके कुछ काम का धंग नियोजित होता जाएगा योजना बनाने के लिए कभी देर नहीं होता है जब जागो तवी सवेरा योजना बनाकर आप सभी कामों को धंगशे पूरा कर पाएंगी और उसमें भी आपको सफलता जरूर मिलेगा इसके उपरांत आपके लिए जो समय होंगी आपकी प्रेम शंबंद के लिए जो समय होंगी आज का दिन संबंद सुधार ने और पुराने गलत फेहमियों को एसपश डूर से दूर करने के लिए एक दम उचित समय है जो गलत फेहमी आपके मन में बहुत दिनों से पनप रहा था जो डाउट था उशे किलियर करने के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया कहा जा सकता है आज आप एक ऐसे व्यक्ति से भी मिल सकते हैं जो आप से कहीं न कहीं दूर हो गया था और इस बात की भी संभावना है कि प्यार की पुराने दिवानगी आपके मन में दोबारा जग उठे अतीत और वर्तमान के रिस्तों का शंतुरन साधना आज का दिन सबसे चुनोती पुर्ण दिन रहेगा देखिए दोस्तों आज आप होने वाली घटनाओं के कारण और कई तरह की उल्टी शीरी सुसनाओं के कारण आप खुदको उल्जन में फसा हुआ अनुभव करेंगे लेकिन दोशतों आपको ऐसा नहीं करना है ठंडे दिमाग से सोचना है और सांत मन से काम करना है इस समय आपका सही मार्क दर्शन आपके मन की आवाज ही कर सकती है जैसा आपका मन कहता है बैसा ही करें इससे आपको काफी कुछ सिखने को भी मिलेगा और आप उस दिसा में आगे बढ़ पाएंगे जिस दिसा में आप बढ़ना साहती हैं और आपको सफलता भी मिलेगी लेकिन आपको सभी पहलों को जास परताल करना होगा और देखना होगा कि कौन सा कार अभी आपके लिए सही ह बिना सोचे समझे कहीं पर भी कदम ना रखें अन्यता बाद में आपको पस्ताना बढ़ सकता है आप अपनी नौकरी की मांग के चलती और स्वास्ते घंटों में भी काम करते रहें इससे आपकी सिहत पर बुरा असर पढ़ रहा है सुबह जल्दी उड़कर सैर पर जाने से औ जोगिंग करने की कोशिश करें इससे आपका सरीर और मन दोनों को तरो ताजा महसूस करेंगे और आपके कारिस्तल पर काम का अधिक तनाव होने के कारण आपकी स्वास्ते थोड़ा सा गड़बडा रही है आपको रिलेक्ष करने के लिए कोई और स्वास्ते तरीका अपना जिससे कि आपके स्वास्थे अच्छा रहे और आपको फिटनेस महसूस हो वहीं दोस्तों आपके लिए जो समय हूंगी आज का दिन अपने शाथी को प्रेम से संबाधित उपहार या फिर भाव भंगियों के द्वारा आसर सकीत करने का है लेकिन शाथी साथ कुछ अन्य अपने प्रसंसा दिखाने का है और ये सुनसित करने की वह चीज आपको सहिर्दे वाफिस मिले और हरहाल आज अपने शाथी की अंदेखी रिस्तों में तनाव को भी बढ़ा शक्ती है वहीं दोस्तों आपके लिए जो समय हूंगी आपके कैरियर बिजनस के लिए जो समय कि आपने कुतना कुछ पाया है और आपके शारे बकाया कारे पूर्ण हो जाएंगी और कुछ मुस्किल पर्योजनाओं को रास्ते में जो रुकावर थी वह भी पूरी तरह शे खत्म हो जाएगी जो चीज़ें आपको बार बार रोक रही थी बहुत चीज़ें भी आपके रास्ते से खटने वाली है और आपको आगे बढ़ने में काफी ज़्यादा सफलता मिलेगी नौकेवल आप आसानी से अपनी सभी कारियों को बोज़ खत्म करने में सक्षम होंगी बलकि अपने उत्साह के साथ आप आसपास हर किशी को प्रभावित करने में भी सक्षम रहे देखिए दोस्तों शितारे कहती हैं आज आपके रास्ते में कुछ उल्जने भी आएगी लेकिन आपको अपना ध्यान अपने गोल पर फोकुश करना है जो आपका सबसे बड़ा महत्मुन कारे है आपको अपने कारियों के और ध्यान देना है बाकी चीजों से आपको ध्या जरूर प्रदान करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें दोस्तों अभी के लिए आप शभी को दिल से धन्यवाद स्वास्त रहें मश्त रहें अब बात करते हैं शुबरंग और शुब अंक की तो आज आपका शुबरंग है नील जाते वीडियो को लाइक जरूर करें धन्यवाद दिन आपका शुब हो मंगल मैं हो